जय हिंद। और ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हमने इसमें बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपका जैसे एब्लूटोमेनिया, ठीक है, मेनिया वाला वर्ड लिया है, फिलिया वाला वर्ड है, ठीक है ना, Phobia वाला वर्ड है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जामिनेशन के लिए। ओके, देखिए Phobia, Phillia एंड मानिया मतलब होता है फियर, किसी से डर, किसी से प्यार या किसी से Obsession, ठीक है ना, कहने का अर्थ है। आइए इसको हम समझते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपका एक एक चीज़ क्लियर हो जाए। पहला हमारा यहाँ पर दिया हुआ है, पहला वर्ड आप देख सकते हैं एब्लूटोमैनिया, ठीक है ना। इसका मतलब होता है धोने और नहाने का जुनून। जैसे नहाने के जुनून को, Obsession को हम लोग बोलते हैं obsession for washing and bathing, that is called, ध्यान दीजिएगा, एब्लूटोमैनिया। बहुत ज़्यादा बार पूछा हुआ ये चीज़ है। नेक्स्ट सेकेंड वर्ड है एकॉस्टिकोफोबिया, ठीक है ना। एकॉस्टिकोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ नॉइज, जैसे शोर से डर। जैसे मान लीजिए कहीं कहीं क्या होता है, बहुत ज़्यादा शोर होता है, बहुत ज़्यादा हल्ला वगैरह होता है, उससे डर जाता है कोई ना, तो उसी को बोलते हैं हम लोग फियर ऑफ नॉइज, यानी एकॉस्टिकोफोबिया, ठीक है ना। थर्ड है हमारा ऑडियोफिलिया। देखिए फिलिया का मतलब होता है लव, ठीक है, मतलब तेज ध्वनि के लिए स्नेह। मान लीजिए कोई होता है ना, डीजे वगैरह बजता है, उससे उसको प्रेम हो जाता है, ज़्यादा नॉइज सुनने का आदत होता है, साउंडली कोई भी गाना वगैरह भी सुना जाता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं। देखिए ऑडियो का मतलब क्या होता है, ऑडियो का मतलब साउंड और फिलिया का मतलब होता है लव, ठीक है ना, मतलब तेज ध्वनि से प्यार हो जाना, ठीक है, तेज ध्वनि सुनना पसंद आना। नेक्स्ट है एक्लुओफोबिया, ठीक है ना, मतलब फियर ऑफ डार्कनेस, अंधकार से डर। मान लीजिए अंधेरा वगैरह रहता है ना, अगर कोई डरता है तो फियर ऑफ डार्कनेस, एक्लुओफोबिया। फाइव है एक्रोफोबिया, फियर ऑफ हाइट, ऊंचाई से भय। मान लीजिए हम देखते हैं बहुत ज़्यादा ऊंचा है, पर्वत वगैरह है, तो उस पर्सन को क्या हम बोलेंगे, एक्रोफोबिया। सिक्स है एरोफोबिया। देखिए एरो का मतलब क्या होता है, एयर से बना हुआ है, एयर। एरोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ विंड या एयर, हवा से डर। मान लीजिए तेज हवा वगैरह चलता है ना, उससे यदि डर लगता है तो एरोफोबिया। एक नेक्स्ट है सेवन नंबर एगोराफोबिया। एगोराफोबिया का मतलब होता है जैसे फियर ऑफ ओपन प्लेसेस और पब्लिक प्लेसेस, जैसे सार्वजनिक स्थानों से डर हो जाना, उसको हम लोग बोलते हैं एगोराफोबिया, ठीक है ना। एट नंबर, ये देखते जाइए और समझते जाइए, इसमें देखना है Phobia वाला आएगा, ठीक है ना, फिलिया वाला आएगा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एंड्रोफोबिया। एंड्रोफोबिया का मतलब पुरुषों से भय, जिसको पुरुष से भय लगता है, मेन से भय लगता है, उसको बोलते हैं एंड्रो। एंड्रो का मतलब होता ही है मेन, ठीक है, एंड्रोफोबिया। नाइन है हमारा जाइनोकोफोबिया। जाइनोकोफोबिया का मतलब होता है महिलाओं से भय। देखिए मेन से भय के लिए हम लोग एंड्रो का यूज करते हैं और महिलाओं से भय के लिए जाइनोकोफोबिया का यूज करते हैं। टेन देखिए टेन हमारा है, टेन यहाँ पर दिया हुआ है एंथ्रोफोबिया, फियर ऑफ ब्लशिंग और मींग अदर गेज, मतलब शर्म या दूसरों की निगाहों से भय। मान लीजिए होता है ना कि कोई, कोई पर्सन आप पर देख रहा है, ठीक है, तो दूसरा व्यक्ति शर्मा जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं एंथ्रोफोबिया, ठीक है। इलेवन देखिए एरिथमोफोबिया, एरिथमोफोबिया का मतलब होता है, देखिए अर्थमेटिक आप पढ़े होंगे, ठीक है, फोबिया का मतलब डर होता है, फियर ऑफ मैथमेटिक्स, बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनको मैथमेटिक्स से डर लगता है, ठीक है, गणित से भय, उसको हम लोग ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, एरिथमोफोबिया। नेक्स्ट है एंग्लोफोबिया, फियर ऑफ इंग्लिश और इंग्लिश रिलेटेड थिंग। देखिए हम लोग का सब्जेक्ट आ गया, ठीक है, अंग्रेजी से भय, जिसको अंग्रेजी से डर लगता है, that is called Anglophobia. Xenophobia, xenophobia का मतलब होता है असामान्य विदेशी चीजों से डर, फियर ऑफ एनीथिंग स्ट्रेंज और फॉरेन, ठीक है ना, मतलब, अ, फियर ऑफ एनीथिंग, किसी चीज से डर या स्ट्रेंज से डर, मतलब स्ट्रेंज का मतलब क्या होता है, बेढंगा या दूसरे व्यक्ति से या फॉरेन से। नेक्स्ट है फोर्टीन, एराकोनोफोबिया, फियर ऑफ स्पाइडर्स, मकड़ी, जिसको मकड़ी बोलते हैं, मकड़ी से डर के लिए यूज करते हैं एरा, एराक्नोफोबिया, ठीक है ना, ये ऐसा वर्ड दिया थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है ना। देखिए फिफ्टीन नंबर आप देख सकते हैं बिब्लियोमैनिया, ठीक है ना, ये बहुत ज़्यादा इंप-, इसको वीवीआई कर लीजिएगा फिफ्टीन नंबर को। बिब्लियोमैनिया का मतलब होता है ऑब्सेशन फॉर बुक्स, ठीक है ना, पुस्तकों से प्यार, और यही स्टूडेंट को होना चाहिए। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिब्लियोमैनिया, ठीक है ना, बिब्लियोमैनिया का मतलब होता है ऑब्सेशन फॉर बुक्स, ठीक है। कैकोफोबिया, कैकोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ अगलीनेस, मतलब कुरूपता का डर, कुरूपता समझते हैं ना, जो सुंदर नहीं हो, कुरूप हो, उसका डर, उसको बोलते हैं कैकोफोबिया। आइए आगे समझते हैं, एंड I hope कि आपको ये सेशन बहुत मज़ेदार लग रहा होगा। नेक्स्ट वर्ड है हमारा सेवेंटीन, आप देख सकते हैं सेवेंटीन है कार्सिनोफोबिया। कार्सिनोफोबिया मतलब फियर ऑफ कैंसर। कोई कोई व्यक्ति होता है जो कैंसर हुआ नहीं बट डरता है, उसको हम लोग बोलते हैं कार, कार्सिनोफोबिया। एटीन क्रोमोफोबिया। क्रोमोफोबिया का मतलब होता है कलर से डर। कलर से यदि आप डर रहे हैं किसी भी कलर से, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रोमोफोबिया। नेक्स्ट है नाइनटीन क्लॉस्ट्रोफोबिया। क्लॉस्ट्रोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ क्लोज्ड और कन्फाइंड प्लेस, मतलब बंद जगह से यदि आप डर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, claustrophobia. Twenty demophobia, fear of people. Fear of people किसका बोलते हैं, मतलब किसको, लोगों से डर को हम लोग बोलते हैं demophobia. Twenty one dipsomania, excessive obsession for drink. देखिए मतलब जिसको लत है, ठीक है, जिसको हम लत कह सकते हैं, शराब की लत है, जो ज़्यादा शराब पीता है, शराब की लत को हम लोग बोलते हैं डिप्सोमैनिया।
इनक्लोफोबिया, इनक्लोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ क्राउड, मतलब भीड़, जन समूह का डर। एक और पीछे भी हम लोग देखे थे, आप लोग देखते जाइए, सारा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री है हमारा, ट्वेंटी थ्री गेमटोफोबिया। गेमटोफोबिया का मतलब होता है फियर ऑफ मैरिज, शादी से डर, विवाह से डर, ठीक है ना, गेमटोफोबिया। ट्वेंटी फोर गेमोमैनिया। गेमोमैनिया का मतलब होता है obsession to marry again and again. देखिए ऑब्सेशन का मतलब है प्यार होता है, obsession to marry again and again, बहु विवाह मतलब जिसको एक से ज़्यादा शादी करने का क्या हो, आ, एक से ज़्यादा करने में इंटरेस्ट हो कह सकते हैं, प्यार हो, उसको बोलते हैं गेमोमैनिया। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव हेमो, ठीक है, हेम, हेमाटोफोबिया, फियर ऑफ ब्लड, मतलब रक्त का डर, जिस व्यक्ति को लगता है कि हम में रक्त कम है उसको बोलते हैं हेमो, हेमोग्लोबिन से बना हुआ वर्ड है, आप ध्यान दीजिएगा। ट्वेंटी सिक्स हेलमिंथ्रोफोबिया। हेलमिंथ्रोफोबिया का मतलब होता है fear of insects, fear of insects मतलब कीड़ों से डर। हिपोफोबिया, फियर ऑफ हॉर्सेज, घोड़ों से डर। देखिए हाइड्रोफोबिया, फियर ऑफ वाटर, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, फियर ऑफ वाटर वाला, इसको नोट कर लीजिएगा। ट्वेंटी नाइन कीनेसोफोबिया, ठीक है, किनेसोफोबिया का मतलब fear of speed, fear of speed बहुत इंपॉर्टेंट। फियर ऑफ स्पीड यानी गति से डर होना, उसको हम लोग बोलते हैं किनोसोफोबिया। देखिए thirty kleptomania, obsession to steal, चोरी करने की लत, जो ज़्यादा चोरी वगैरह करता है उसको हम लोग बोलते हैं क्लेप्टोमैनिया। लैलोमैनिया, लैलोमैनिया का होता है Obsession to talk lot, जो ज़्यादा बोलने वाला होता है उसी को बोलते हैं हम लोग लैलोमैनिया। एंड I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, बहुत ज़्यादा। एक बार आप कमेंट करके बताइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.